olympic में फिर दहाड़ा हिंदुस्तानी शेर, neeraj chopra ने विरोधियों को किया ढेर। रफ्तार ऐसी पाकिस्तान भी खा गया मात, अब तो लगता है बस गोल्ड से बनेगी बात। खेलों के महाकुंभ कहा जाने वाला olympic गेम्स इस बार पेरिस में हो रहा है, जहां olympic मेडल्स जीतने के लिए वैसे तो भारत के तमाम एथलीट्स हिस्सा ले रहे हैं, लेकिन सबसे ज्यादा चर्चा किसी खिलाड़ी की हो रही है तो वो हैं neeraj chopra, जिन्हें भारत की olympic टीम का सचिन तेंदुलकर कहे तो ये कम नहीं होगा, क्योंकि जिस तरह से खेल के मैदान में सचिन पर लोगों को मैच जिताने का भरोसा होता है, कुछ ऐसा ही भरोसा पूरे हिंदुस्तान को neeraj chopra से है, जिनके भाले में इतनी रफ्तार है कि इसके आगे पाकिस्तान तो क्या, दुनिया के तमाम जैवलिन थ्रोअर ढेर हो जाते हैं। इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ जब 6 अगस्त को Javelin Throw का qualifier हो रहा था। टोक्यो olympic में gold medal जीतने वाले neeraj chopra से इस बार भी भारत को कुछ ज्यादा ही उम्मीदें हैं। यही वजह है कि 6 अगस्त को जब Javelin Throw का qualifier राउंड हो रहा था तो पूरे हिंदुस्तान की नजर अपने गोल्डन बॉय neeraj chopra पर थी, जिनके भाले की रफ्तार में इतनी ताकत है कि दुनिया के तमाम खिलाड़ियों को पछाड़ते हुए टोक्यो olympic में गोल्ड जीत लिया था। इस बार भी लगता है neeraj chopra gold medal जीतकर ही दम लेंगे, जिसका ट्रेलर उन्होंने qualifier राउंड में ही दिखा दिया, जब भारत के neeraj chopra ने 89.34 मीटर दूर भाला फेंककर फाइनल में एंट्री मारी। Grenada से एडरसन Peters 88.63 मीटर दूर भाला फेंककर दूसरे स्थान पर रहे। पाकिस्तान के Arshad नदीम 86.59 मीटर दूर भाला फेंककर तीसरे स्थान पर बने रहे। Brazil के LM Da Silva 85.91 metre दूर भाला फेंककर चौथे स्थान पर रहे। माल्डोवा के एड्रियन माडेयर 84.13 मीटर दूर भाला फेंककर पांचवें स्थान पर बने। फिनलैंड के लासी इटेलाटलो 82.91 मीटर दूर भाला फेंककर छठे स्थान पर रहे। ग्रुप बी में पूरी दुनिया से 16 खिलाड़ियों ने Javelin Throw qualifier मुकाबले में हिस्सा लिया, लेकिन 6 ही खिलाड़ी अगले राउंड के लिए क्वालिफाई कर पाए, जिनमें neeraj chopra 89.34 मीटर दूर भाला फेंककर टॉप पर रहे।
और फाइनल के लिए क्वालिफाई किया। यानी neeraj chopra इतिहास रचने से सिर्फ एक कदम दूर हैं। इस बार भी अगर neeraj chopra olympic में gold medal जीतते हैं तो olympic व्यक्तिगत वर्ग में 2 gold medal जीतने वाले पहले भारतीय होंगे। बहरहाल आपको क्या लगता है कि क्या neeraj chopra इस बार भी olympic का gold medal भारत लाएंगे? अपनी राय हमें कमेंट कर जरूर बताएं।